गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं आपका संध्या क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज का जो टॉपिक है हमारा Red soil है, यानी लाल मृदा है। तो लाल मृदा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप केयरफुली देखिएगा ताकि आपका डाउट और ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर हो। तो जैसे चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप ये देख पा रही हैं, ये पिक्चर है, ये Red soil का है। यानी मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि जो लाल मृदा होती है उसका मेनली जो कलर होता है रेड होता है। रेड इसलिए होता है क्योंकि उसमें बड़ी मात्रा में आयरन पाया जाता है। तो देखिए हम इसको मैप के थ्रू भी जान लेते हैं कि Red soil कहाँ कहाँ पे पाया जाता है। तो देखिए जैसे कि ये आप ऑरेंज वाला जो पार्ट है, यानी ऑरेंज वाला पार्ट आपको जहाँ जहाँ दिख रहा है वहाँ पे लाल मृदा पाया जाता है। तो देखिए रेड, Red soil का मेनली कलर होता है रेड, इसलिए इसको Red soil भी कहा जाता है। और इसका जो कलर इसलिए रेड होता है because of presence of iron, यानी आयरन की मतलब आयरन की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है इस मिट्टी में। The, the soil is very good for growing jowar, bajra, pulse and groundnuts, यानी कि ये मिट्टी काफ़ी अच्छी होती है ज्वार की खेती के लिए एंड बाजरा की खेती के लिए एंड दालों की खेती के लिए एंड मूंगफली की खेती के लिए। और ये मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि इसमें को मतलब क्या क्या पाया जाता है, ऐसा कौन सा पोषक तत्व है इसमें पाया जाता है। तो इसमें ह्यूमस पाया जाता है, phosphoric acid and potash and lime and magnesium. और भी न्यूट्रिशन है जैसे कि फॉस्फोरस, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन पाया जाता है। यहाँ पे लिख के दिखा देती हूँ। फॉस्फोरस, फॉस्फोरस पाया जाता है and potash, potash, potash and lime and carbon dioxide, carbon dioxide, iron, aluminium and nitrogen पाया जाता है। तो ये मैं इसमें लिख के दिखा देती हूँ कि कौन-कौन से स्टेट में पाया जाता है। देखिए ये मिट्टी पाया जाता है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में ये जो ऑरेंज पोर्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे लाल मृदा पाया जाता है। तो ये तमिलनाडु में पाया जाता है and Karnataka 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 and Maharashtra and Telangana and Andhra Pradesh, Odisha, Jharkhand, इन राज्यों में लाल मृदा पाया जाता है। तो फ्रेंड्स अब हम इसके Red Soil के फीचर याद करेंगे। तो देखिए फीचर को हम मेनली करेक्टरिस्टिक भी बोलते हैं। फीचर, फीचर का मतलब होता है गुण, यानी कि Red Soil के क्या मेन गुण होते हैं। तो फ्रेंड्स इसको आप इस वीडियो को आप केयरफुली देखिएगा, मेरा रिक्वेस्ट है, ताकि आपका मतलब बहुत ही अच्छी तरह से concept क्लियर हो। तो देखिए फर्स्ट फीचर है more sandy and less clay, यानी कि सैंडी का मतलब होता है रेतीला, यानी कि ये मिट्टी जो होती है ज़्यादा रेतीली होती है एंड लेस क्ले। देखिए क्ले मिट्टी ऐसी होती है जो ना विंडो में यूज़ की जाती है। तो देखिए विंडो जैसे ये ऐसे मैं पिक्चर के थ्रू आपको दिखा देती हूँ। जैसे देखिए ये शीशा है, तो देखिए इस विंडो को नीचे चिपकाने के लिए मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। जो क्ले मिट्टी होती है बहुत ही चिपचिपी मिट्टी होती है, जिसके हेल्प से काफ़ी ज़्यादा मतलब विंडो चिपकाई जाती है। तो क्ले मिट्टी उसका जो नेचर होता है चिपचिपापन होता है उस मिट्टी में, तो ये ज़्यादा रेतीला होता है एंड लेस क्ले होता है। तो देखिए इसमें सबसे ज़्यादा आयरन पाया जाता है and small amount of humus, यानी कि ज़्यादा आयरन पाया जाता है और कम मात्रा में ह्यूमस पाया जाता है। और इस मिट्टी में phosphorus and nitrogen and lime की मात्रा कम होती है, यानी poor in phosphorus, nitrogen and lime, यानी कि लाइम, नाइट्रोजन एंड फास्फोरस की मात्रा कम होती है। Slightly acidic and do not retain moisture, इसका मतलब है कि इसका जो मतलब नेचर होता है एसिडिक होता है और इसमें इस मिट्टी में नमी नहीं होती, यानी मॉइस्चर का मतलब होता है पानी, यानी कि इन मतलब हल्का हल्का पानी होता है, मॉइस्चर का मतलब कि इसमें पानी नहीं होता। और जो हमारा इंडिया है उस एरिया पे 3.5 लाख स्क्वायर मीटर ये मिट्टी पाया जाता है। और लास्ट है पोरस एंड फ्राइबल। इसका मतलब है कि इस मिट्टी में छोटे छोटे मतलब पोरस का मतलब होता है छेद, यानी कि छोटी छोटी मात्रा में छेद होता है, यानी कि पोर्स होते हैं, यानी हल्का हल्का छेद होता है इस मिट्टी में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो जो है कंप्लीट हो गया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। Be safe, have a nice day. Thank you.